Hello friends, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ street food style tandoori chicken momos की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये मार्केट वाली तंदूरी मोमोज हम घर में बनाएँगे सिंपल और इजी वे में, जो कि बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तंदूरी मोमोज़ बनाने के लिए हमें सबसे पहले स्टीम मोमोज़ बनाना है। तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम चिकन के कीमा का यूज़ किया है। एक पैन में two tablespoon cooking oil डाल करके इसमें कीमा डाला है और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे एक से दो मिनट के लिए भूनना है। फिर इसमें फाइनली चॉप किया हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डालना है। तो यहाँ पे मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च का यूज़ किया है। इन सारी चीज़ों को मैंने चॉपर में चॉप किया है। आप चाहें तो हाथों से भी बारीक कट कर सकते हैं। एक से दो मिनट तक इसे भूनने के बाद अब इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक चॉप करके डालना है। स्ट्रीट फ़ूड वाले जो चिकन मोमोज़ बनाते हैं, उसमें वो फीलिंग में कच्चा कीमा यूज़ करते हैं। यहाँ पे हम घर में बना रहे हैं, इसलिए इसे कुक करके यूज़ करेंगे। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालना है, हाफ़ टेबल स्पून अजीनोमोटो डाला है, हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर डाली है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अजीनोमोटो चाइनीज़ नमक है जो कि इसमें एक अच्छा सा टेस्ट देगा। और आप देखेंगे कि धीरे धीरे चिकन से पानी रिलीज़ होने लगा है तो इसे हमें अच्छे से खुश्क करना है। यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून सोया सॉस और one tablespoon white vinegar add किया है। एक से दो मिनट में आप देखेंगे कि कीमे का पानी खुश्क होने लगेगा और कीमा भी दरदरा हो जाएगा। तो ये हमारा फिलिंग बनाने के लिए चिकन का कीमा रेडी है। इसमें बारीक कटा हरा धनिया डालना है और फिर इसे ठंडा कर लेना है। और अब मोमोज़ का आटा लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन एंड हाफ़ कप मैदा यूज़ किया है। इसमें डाल लेना है नमक और सिंपल थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसे गूंद लेना है और एक टाइट डो तैयार करनी है। तो ये डो हमारा रेडी है। अब इसे इस तरह से रोल करके छोटे छोटे एक जैसे पीसेस में कट कर लेने हैं।
इस तरह से कट करने से ये सारे पेड़े एक साइज़ के बनेंगे। अब इन पेड़ों से हमें छोटी छोटी पूड़ी बेल लेनी है।
अब इस पूड़ी के अंदर हमें फिलिंग डालनी है, उसके बाद इसका मोमोज़ बनाना है। तो ये देखिए अंदर से मैंने स्टफिंग डाली है और एक साइड उठाना है, ओवरलैप करते हुए इसे मोड़ते जाना है, ये देखिए, और दूसरे साइड से इसे हमें चिपका देना है। ये हाफ मून मोमोज़ बनकर रेडी हो गया है। और अब मैं आपको मोमोज़ का दूसरा शेप बनाकर दिखाती हूँ। तो स्टफिंग को सेंटर में रखना है और इसको चारों तरफ से इस तरह से ओवरलैप करके चिपका देना है। ये देखिए अच्छे से चिपकाना है और ये राउंड शेप का मोमोज़ बनकर रेडी हो जाएगा। ये भी बहुत आसान तरीका है बनाने का। तो ये देखिए मैंने फिर से सेंटर में ये फिलिंग रखी है और इस तरह से चुटकी से दबाते हुए इस तरह से आप फ़िश जैसा मोमोज़ का शेप दे देंगे। तो ये मोमोज़ बनकर रेडी है। तो चलिए हम इसे स्टीम करेंगे। स्टीम देने के लिए इस तरह का कोई भी स्ट्रेनर यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर ऑयल लगाना है और फिर मोमोज़ को हटा हटा करके रखना है। एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म कर ली है, इसके ऊपर ये स्ट्रेनर रखा है और ढक करके तकरीबन 10 मिनट तक स्टीम किया है। और ये देखिए मोमोज़ रेडी है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। स्टीम मोमोज़ रेडी है। अब यहाँ पे हमें तंदूरी का मसाला तैयार करना है। टू टेबल स्पून सरसों ऑयल को गर्म कर लिया है। इसमें हाफ टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर डाली है और हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल लेनी है।
और साथ में वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर हाफ टेबल स्पून, साथ में half tablespoon ginger garlic paste, half tablespoon chaat masala, taste according नमक, टू टेबल स्पून दही और साथ में बेसन डालना है टू टेबल स्पून और थोड़े से नींबू का जूस। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। मैंने यहाँ पे वन पिंच फूड कलर भी ऐड किया है क्योंकि हम इसे बनाएंगे स्ट्रीट फूड स्टाइल में। फिर इसमें स्टीम मोमोज़ डाल करके इसे हमें मिक्स करना है हल्के हाथों से। तो पहले थोड़ा सा मोमोज़ डालना है, फिर इसमें और मोमोज़ डाल करके इसे मिक्स करना है। उसके बाद इसे स्क्यूअर्स में डाल देना है। इस तरह से आप स्क्यूअर्स में सारे मोमोज़ भी डाल सकते हैं या आप बीच में शिमला मिर्च या प्याज भी ऐड कर सकते हैं। तंदूरी मोमोज़ हमें दो तरीके से बनाना है। पहले हम एयर फ्रायर में डालेंगे, तो इसके बॉक्स में मैंने मोमोज़ डाल दिया है। और एयर फ्रायर को आप जब भी यूज़ करिए तो पाँच मिनट पहले प्री हीट कर लेना है। उसके बाद मैंने इसे 10 मिनट के लिए 180 डिग्री सेल्सियस पे रख दिया है।
दूसरी तरफ।
ये तंदूरी मोमोज़ हम गैस पे बनाएंगे। इसके लिए एक रोस्टिंग नेट लेनी है, इसके ऊपर ऑयल लगाना है ताकि मोमोज़ चिपके नहीं, और लो फ्लेम पे इसे दो से तीन मिनट तक के लिए रोस्ट करना है। और ये देखिए, अब देखेंगे इसमें बेहतरीन सा कलर आ जाएगा, स्मोकी फ्लेवर भी आ जाएगा। और जब भी मोमोज़ को फ्लिप करना हो तो इसे हल्के हाथों से फ्लिप करना है, वरना मोमोज़ फट जाएगा। और ये देखिए कितना बेहतरीन ये मोमोज़ बनकर तैयार हुआ है। तो आपको पता भी नहीं चलेगा किसे मैंने गैस पे बनाया है और किसे बनाया है एयर फ्रायर में। बस इसके ऊपर डालना है मेल्टेड बटर और साथ में चाट मसाला और इसे गर्मा गर्म सर्व करना है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये तंदूरी मोमोज़ घर में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बनकर तैयार होता है। टेस्टी के साथ साथ ये हाइजीन भी होता है, क्योंकि पता है कि मैंने घर में इसे कैसे बनाया है। ये street food style tandoori chicken momos आप घर में सिंपल तरीके से बना सकते हैं। बस थोड़ी सी तैयारी आपको पहले से करके रखनी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक they दें। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें।